सीरियल गुम्ह quier किसी के प्यार में में बहूत बड़ा लीप आने वाला है लेकिन लीप से पहले ट्विस्ट आएगा लीप से पहले कहानी पूरी तरीके से बदल जाएगी क्योंकि कहानी में सबसे बड़ा तर्का जो लगा दिया है मेकर्स ने जी हाँ सवी के साथ होने वाला है बहुत बड़ा हाथसा जिसके बाद अलग हो जाएंगे सवी और विनायक क्या होने वाला है ऐसा और किस तरीके से कहानी बदलने वाली है मापको इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर अगर अगरी तक आपने चैनल को सिस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें दोस्तों आपको बता दें कि 17 जून से शो में लीप आ जाएगा और नए किर्दार आपको देखने को मिलेंगे लेकिन उससे पहले बहुत बड़ा ट्वेस्ट आएगा यहां पर जर्मनी जाने की फ्लैनिंग हो रही है जर्मनी जारी है कोई और नहीं बलकी सई सत्या को लेकर उसके इलाज के लिए और वह सवी को भी अपने साथ लेकर जाना चाहती है लेकिन सवी मना कर देगी भवानी की बातों में आकर और यहां पर वो रुख जाएगी चवान हाउस में लेकिन आधी रात को वो अपनी मा के पास वापस जाना चाहती है लेकिन घर में उसका बावर नहीं होता क्योंकि एक आतंगवादी साजश रची जा रही है एक आतंगवादी को जेल से बाहर निकालने के लिए और अब सबसे बड़ा ट्विस्ट ये आएगा कि जब आधी रात को सही निकलेगी घर से बाहर तो सवी किरनाप हो जाएगी जी हां सवी किरनापिंग करेंगे आतंगवादी और फिर सबसे बड़ी डिमांड ये रखी जाएगी कि या तो सवी को ले लो या तो जो आतंगवादी हमारा जेल में है उसको बाहर निकाल दो विराट ऐसे में टूथ जाएगा और उसको आतंगवादी को बाहर छोड़ना ही पड़ेगा लेकिन अब जर्मिनी अकेली नहीं जाएगी सई विराट भी जाएगा सई के साथ जी हाँ अब सवी को नहीं लेके जाने वाले हैं दोनों उसे अपने घर पे छोड़ जाएंगे और अब ऐसे में सत्या जब ये कह देगा कि सई और विराट तुम दोनों अब एक हो जाओ क्योंकि तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो और मैं चाहूंगा कि तुम दोनों ही चलो मेरे इलाज के लिए तो सवी को चवान हाॉस में छोड़ के जाएंगे और विराद और सhi दोनों जाएंगे जर्मीनी सत्या के साथ हाला कि जिस आतंगवादी को अजात किया होगा वो प्लेन में बॉर्म ब्लास्ट कर देगा और प्लेन क्राश हो जाएगा सब के सब मारे जाएंगे सत्या भी मारा जाएगा सई भी मारी जाएगी और विराड भी मारा जाएगा अब आपको ये बताते हैं कि चवान हाउस में सवी और विनायक अलग हो जाएंगे और अब देखना ये होगा कि दोनों फिर से कैसे मिलेंगे इतना एक्साइटेड है आप हमें कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं इस वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें